अध्याय चौदह, वृत्त का त्रिज्याखंड एवं चाप की लंबाई। Sector of a circle and length of arc.
बच्चों, आप अपने आसपास अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत सी वृत्ताकार वस्तुएँ देखते हैं, जैसे कि साइकिल का पहिया, ये सिक्का जो कि वृत्ताकार है, और ऐसे ही कुछ घड़ी के जो डायल होते हैं वो भी वृत्ताकार होते हैं। चलिए आज हम वृत्त को ही पढ़ने और समझने के प्रयास करते हैं। इसके लिए हम एक वृत्त बना लेते हैं। मान लीजिए एक वृत्त हमने यहाँ पर लिया, केंद्र O और उसकी त्रिज्या हो गई OA, और ये हमने एक वृत्त बना लिया। जैसे कि हमने कहा ये वृत्त का केंद्र O है, ये उसकी त्रिज्या OA, और ये जो वृत्ताकार पथ हम देख रहे हैं इसे कहते हैं वृत्त की परिधि। बच्चों, यदि हम इस त्रिज्या OA को इस प्रकार से परिधि के दूसरे सिरे तक ले आए तो ये जो रेखाखंड आप देख रहे हैं इसे कहते हैं वृत्त का व्यास। यह वृत्त का व्यास त्रिज्या का दो गुना होता है। ये भी एक वृत्त का व्यास है, ये भी वृत्त का व्यास है और ये भी वृत्त का व्यास है। इस प्रकार एक ही वृत्त में आप अनंत व्यास बना सकते हैं। बच्चों, वृत्त की परिधि, यदि हम वृत्त की परिधि की गणना करना चाहते हैं तो वृत्त की परिधि और उसके व्यास में एक निश्चित अनुपात होता है। इस निश्चित अनुपात को ही हम पाई कहते हैं। पाई का मान आप जानते हैं ना? बिल्कुल सही, तीन दशमलव एक चार के लगभग। यदि इसकी गणना करनी है
तो हम परिधि के लिए व्यास को
यदि हम पाई से गुणा कर दें तो परिधि बराबर क्या मिलेगा? व्यास गुणित पाई। और व्यास का मान कितना होता है? त्रिज्या का दोगुना। तो हम लिख सकते हैं परिधि बराबर पाई गुणित टू are. इसलिए मिला वृत्त की परिधि बराबर टू पाई आर. चलिए वृत्त के क्षेत्रफल की भी बात कर लें। इसके लिए हमें फिर से एक वृत्त लेना होगा और यदि हम उसका वृत्त बना लें तो ये हो गया वृत्त का केंद्र O और उसकी त्रिज्या OA और फिर से मिल गया हमको ये वृत्त। इस वृत्त के क्षेत्रफल के लिए हम इसे रंगीन कर देते हैं। तो देखिए, ये जो नारंगी रंग का क्षेत्र आप देख रहे हैं ना वृत्त का, यही वृत्त का क्षेत्रफल कहलाता है। वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर. चलिए बच्चों, अब हम वृत्त के त्रिज्याखंड पे बात करते हैं। इसके लिए फिर से एक वृत्त ले लेते हैं। वृत्त का केंद्र O, उसकी त्रिज्या ले ली हमने OA और हमने बनाया एक वृत्त। इस वृत्त की परिधि पर हम दो बिंदु ले लेते हैं, X और Y। इन दोनों बिंदुओं को वृत्त के केंद्र O से मिला देते हैं। ये OX और OY क्या है? वृत्त की त्रिज्याएं हैं।
वृत्त की ये दो त्रिज्याएं और ये जो एक्स वाई चाप आप देख रहे हैं, इनके द्वारा ये जो घिरा क्षेत्र है यही त्रिज्याखंड कहलाता है। वृत्त पर हमने ये जो दो त्रिज्याएं बनाई हैं, इन्होंने वृत्त को दो भागों में विभक्त कर दिया है। एक भाग ये है और दूसरा ये। क्योंकि ये भाग छोटा है तो इसे हम लघु त्रिज्याखंड कह सकते हैं और ये भाग बड़ा है तो इसे हम दीर्घ त्रिज्याखंड कहेंगे।